Hello and welcome, मैं हूं प्रियंका संभव और मैं आपके लिए लेकर आती हूं इंश्योरेंस मुकाबला, जिसमें मैं दो इंश्योरेंस प्लान को कंपेयर करती हूं आपके लिए और बताती हूं कि कौन सा प्लान किसके लिए बेहतर है। तो आज के इंश्योरेंस मुकाबला में आमने सामने हैं इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा और जेवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा। जी हाँ, यही दोनों आमने सामने रहने वाले हैं। <laughs> चौंकिए नहीं कि मैंने कहा कहा कि मैं आपको बीमा का कंपैरिजन बताने वाली हूँ और अब सामने रख दिया रोहित शर्मा और नीरज चोपड़ा को। दरअसल ये दोनों ही जो स्पोर्ट्स पर्सनालिटी हैं वो उन दोनों बीमा कंपनियों के रिप्रेजेंटेटिव हैं, यानी उन्हें रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनके एड्स में दिख रहे हैं जिनकी हम बात करने वाले हैं। रोहित शर्मा विथ वाइफ आपको दिखेंगे Max Life Insurance के स्मार्ट सिक्योर प्लस के ब्रोशर से लेके डिजिटल एड्स में, और नीरज चोपड़ा दिख रहे हैं बहुत स्मार्टली खड़े हुए हैं TATA AIA के संपूर्ण सुरक्षा supreme vitality protect term plan में। आ, तो जानते हैं कि जेवलिन पर बल्ला भारी पड़ेगा या जेवलिन का थ्रो बेटर रहेगा? <laughs> वेल, क्रिकेट और जेवलिन की बात छोड़ते हैं और अपना फोकस हम डालते हैं हम केवल और केवल बीमा पर। आमने सामने है दो प्लान, Max Life Insurance का स्मार्ट सिक्योर प्लस और TATA AIA का संपूर्ण सुरक्षा सुप्रीम एसआरएस। समझते हैं इन दोनों में किस तरह के फीचर्स हैं, प्रीमियम में कितना अंतर है और बहुत ज़रूरी कि इनके क्लेम देने का रिकॉर्ड कैसा रहा है। आगे बढ़े उससे पहले आपको ये बताना चाहूँगी कि यह हम किसके लिए देख रहे हैं, क्योंकि हर किसी के लिए इंश्योरेंस प्रीमियम एक जैसा नहीं होता और अगर मैं प्रीमियम कंपेयर कर रही हूँ तो मुझे थोड़ा सा स्पेसिफिक बताना होगा कि ये प्लान किसके लिए है। आ, हर पॉलिसी खरीदने वाले की उम्र, कमाई और उसके हेल्थ कंडीशन से प्रीमियम तय होता है, फीचर्स तय होते हैं। तो मैंने सिलेक्ट किया है 30 साल के व्यक्ति को और ये है 30 साल के, आप इन्हें कोई भी नाम दे सकते हैं, अपना नाम भी इस पर फिक्स कर सकते हैं। तो 30 साल के ये व्यक्ति हैं, ग्रेजुएट हैं, ये भी प्रीमियम के प्राइस पर असर डालता है। सालाना इनकम इनकी 8 लाख रुपए है। परिवार में 3 लोग हैं, बीवी और बच्चा। धूम्रपान नहीं करते हैं, इनके ऊपर अभी कोई लोन नहीं है और ये घर के इकलौते कमाई करने वाले हैं। तो दोनों ही कंपनी मैक्स लाइफ और TATA AIA इन्हें 1 करोड़ का टर्म प्लान देने के लिए तैयार है इनकी कमाई के आधार पर। तो अब एक एक करके दोनों को हम कंपेयर करने वाले हैं। तो दो कंपनियां हैं आमने सामने, इनके हर फीचर को मैंने कंपेयर किया है, लेकिन इसे इवैल्यूएट करने के लिए मेरे साथ एक स्पेशल गेस्ट भी जुड़ चुकी हैं। मेरे साथ आज हैं Nisha Sanghvi. Welcome to the show Nisha. Promo fintech की डायरेक्टर हैं, सीएफपी हैं। Nisha, are you all set term plan को कंपेयर करने के लिए, इनके फीचर्स बताने के लिए?
Yes Priyanka, excited to.
चलिए तो शुरुआत करते हैं और सबसे पहले सबसे बेसिक बात, इन दोनों प्लान का आधार क्या है। मैक्स लाइफ का जो स्मार्ट सिक्योर प्लस है, इसमें आपको मिल रहा है टू डेथ बेनिफिट। कंपनी इसे हाईलाइट करके लिख रही है। टू डेथ बेनिफिट का मतलब हुआ कि पॉलिसी होल्डर को दो तरह से डेथ बेनिफिट पर कवर मिलेगा उनके परिवार वालों को। एक है निश्चित लाइफ कवर, यानी पहले से इसमें एक रकम तय होगी कि भाई ये जो है मिलने वाला है, और दूसरा इसमें एक और कवर आपको मिल रहा है, वो है इंक्रीजिंग लाइफ कवर, जो हर साल पाँच परसेंट से बढ़ता रहेगा, ये इंक्रीजिंग रहेगा। इसी तरह मैक्स में जो है पॉलिसी होल्डर को जो है पे आउट भी तीन ऑप्शन उनको मिल रहा है, वो लमसम पेमेंट ले सकते हैं, मंथली ले सकते हैं या पार्ट लमसम पार्ट मंथली ले सकते हैं। अब देखते हैं टाटा एआईए में क्या है। तो टाटा एआईए में भी सम इंश्योर्ड को बढ़ाने का मौका मिल रहा है, लेकिन इनके ना चार बेनिफिट हैं, life option, life plus, life income, credit product, जिसके तहत सम इंश्योर्ड जो है हर लाइफ स्टेज में बढ़ाने का एक विकल्प आपको टाटा एआईए देता है। इंक्रीजिंग सम इंश्योर्ड का टर्म इन्होंने यूज़ नहीं किया, इन्होंने चार अलग नाम ही दे दिए हैं। और लाइफ के अलग अलग स्टेज, जैसे कि शादी हुई, बच्चे हुए, बच्चों को अगर आप अडॉप्ट कर रही हैं, मुझे अच्छा लगा टाटा ये कह रहा है बच्चे अडॉप्ट भी कर रहे हैं और आप फिर अपने सम इंश्योर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो वो आप कर सकते हैं। होम लोन शुरू किया तब आप चेंज कर सकते हैं। क्लेम पे आउट में दोनों ही कंपनियां एग्जैक्टली सेम है, जैसे यहाँ पर आपको पे, पे आउट में ऑप्शन मिल रहा है, वैसे वहां पर भी मिल रहा है। लमसम लीजिए, मंथली लीजिए, क्वार्टरली लीजिए, ईयरली लीजिए। तो ये इनका बेसिक आधार है। एक में है टू डेथ बेनिफिट और एक में है चार डेथ बेनिफिट। आप निशा के पास चलते हैं। निशा, मैं समझना चाहूंगी ये जिस तरह से डेथ बेनिफिट ये दोनों कंपनियां दे रही हैं, क्योंकि हमें दिख रहा है क्लियरली कि टाटा एआईए ज़्यादा ऑप्शन दे रही है, क्या हम माने कि ये टाटा एआईए यहाँ पर बाजी मार रही है?
Priyanka, as an options yes, क्योंकि ये लाइफ इवेंट्स भी देख रही है, आपको इंक्रीज करने का मौका भी दे रही है और प्लस आपको उसमें जो दूसरे ऑप्शन दे, क्रेडिट प्रोटेक्ट जो एक फीचर है वो भी आपको ऑप्शन दे रही है। So you can assign your policy also. तो ये ये फीचर्स कंपैरिजन में टाटा येस बाजी मार रही है।
ओके, लाइफ स्टेज में आप बदलाव कर सकते हैं, यानी आपने होम लोन लिया तो आपको शायद होम लोन को प्रोटेक्ट करने के लिए चाहिए, आपने आप जब ले रहे हैं तब शादी नहीं हुई और शादी होती है, बच्चे जब होते हैं, हम जिस केस के लिए देख रहे हैं उनका एक बच्चा है, मान लीजिए उनका सेकंड बच्चा जब होता है तो वो बढ़ाना चाहेंगे तो उनके पास टाटा एआईए में ये ऑप्शन मिल रहा है। अब आते हैं टर्मिनल इलनेस के लिए किस तरह से ये दोनों कंपनियां आपको क्या स्पेशल दे रही है। तो सबसे पहले मैक्स के स्मार्ट सिक्योर प्लस में आ, को देखते हैं। इसमें बिना किसी एक्स्ट्रा पेमेंट के जानलेवा बीमारी यानी टर्मिनल इलनेस होने पर हंड्रेड परसेंट जो है आपका जो सम इंश्योर्ड है वो आपको कंपनी नो क्वेश्चन आस्क्ड वो आपको दे देगी। टाटा एआईए के संपूर्ण सुरक्षा सुप्रीम में जानलेवा बीमारी होने पर सम इंश्योर्ड का फिफ्टी परसेंट क्लेम ही आपको मिल रहा होगा। सो मैक्स यहाँ पर थोड़ी सी आगे मुझे दिख रही है, हंड्रेड परसेंट आपको टर्मिनल इलनेस में दे रही होगी।
एक क्विक लुक की प्रीमियम कितना है Max Life Insurance का। ये जो प्लान है स्मार्ट सिक्योर प्लान, ये हम देख रहे हैं एक नॉन स्मोकर 30 साल के व्यक्ति के लिए इसका सालाना प्रीमियम है बारह हज़ार सात सौ चौवालीस रुपये और TATA AIA का प्लान जो है बारह हज़ार आठ सौ अट्ठासी रुपये का। यानी तो प्रीमियम में बहुत मामूली सा अंतर है, लेकिन बड़ा अंतर मुझे दिख रहा है कि टर्मिनल इलनेस में किस तरह का पे आउट कर रही हैं। तो निशा का व्यू लेते हैं इन दोनों पॉइंट पर। निशा, मैक्स लाइफ जो है वो टर्मिनल इलनेस में हंड्रेड परसेंट आपको सम अश्योर्ड का पैसा दे रही है, TATA AIA कम दे रही है और प्रीमियम में बहुत मामूली सा फर्क है। आप इन दो पैरामीटर्स में कैसे देखती हैं प्लान्स को?
सो, uh, प्रियंका, uh, अपने पर्पस ना बहुत क्लियर होनी चाहिए जब भी आप टर्म प्लान खरीद रहे हो। तो टर्म प्लान में जब भी हम खरीद रहे तो आइडिया क्या था कि अगर डेथ हो गई तो मेरे फैमिली को पैसा मिलना चाहिए, या मेरी लोन को प्रोटेक्ट करने के लिए वो हमने इंश्योरेंस लिया है तो लोन पे ऑफ हो जाएगी और घर अपना हो जाएगा। तो टर्मिनल इलनेस कैसे काम करेगा कि डॉक्टर ने कह दिया है कि छह महीने के बाद पक्का आपकी डेथ होने वाली है, तो उसको टर्मिनल इलनेस ट्रीट किया जाता है। तो इंश्योरेंस कंपनी आजकल ये प्रोविजन बना रही है कि आपको मैक्स कहता है हम हंड्रेड परसेंट दे देंगे आपको before you even die. The moment you diagnosed and your doctor says with that relevant certificate कि टर्मिनल इलनेस है, तो आपको ये हम हंड्रेड परसेंट पैसा दे देंगे। और दूसरा पार्ट है कि आपके डेथ के बाद जो टर्म प्लान का एक्चुअल पर्पस होता है, तो आपको अपना पर्पस बहुत क्लियरली डिफाइन करना है uh, कि टर्मिनल इलनेस के वक्त आपको यूज करना है या आपको टर्म प्लान आपकी डेथ के बाद आपके फैमिली को वो पैसा यूज करना है। सो, ये पर्पस अगर सॉल्व रहेगा ना तो आप uh, फिर अपना डिसीजन कर सकते हो मैक्स की तरफ या टाटा की तरफ। लेकिन generally as a financial planner my perspective it has to be fifty percent so that there is some money after your death also for the family.
Okay, right, point taken. बहुत सही आपने कहा कि 50 परसेंट बचा रहेगा तो आगे फैमिली को ज़रूरत पड़ेगी। प्रीमियम पर कुछ ज़्यादा कहने को नहीं है, बहुत ही मामूली सा अंतर दिख रहा है, क्योंकि हम जब फाइनल पे पहुंचेंगे तब एक प्रीमियम पर व्यू मैं फिर से निशा से लूँगी। लेकिन अब आते हैं अगले मुद्दे पर कि राइडर। अब क्या है कि ये जो भी मैंने बात की, ये जो प्रीमियम बात की ना मैंने, ये एकदम बेसिक प्लान पर है। अब बेसिक प्लान को ज़्यादा इफेक्टिव बनाने के लिए कंपनियां आपको फीचर्स जोड़ने का मौका देती है, यानी आप अलग अलग तरह के राइडर्स खरीदते हैं, इनके लिए एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ता है। तो कितना करना पड़ता है ये चार्ट अब आपके लिए लेकर आते हैं। Max Life Insurance में चालीस रुपए के एक्स्ट्रा पेमेंट में आपको वेवर ऑफ प्रीमियम का राइडर मिल जाएगा, यानी अगर कुछ हो जाता है और आप प्रीमियम नहीं देना चाहते हैं तो ये आप चालीस रुपए से इसे ऐड कर सकते हैं। बीमारी या डिसेबिलिटी में आपको प्रीमियम नहीं देना पड़ेगा वेवर ऑफ प्रीमियम अगर आप लेते हैं। दो सौ सत्तर रुपये में आपको क्रिटिकल इलनेस की कवर मिल जाएगा, चौंसठ बीमारियों के लिए जो है आप ये कवर कर रहा है। तीन सौ बारह रुपये में एक्सीडेंटल डेथ कवरेज आपको मैक्स दे रहा है। इसी तरह के राइडर्स TATA AIA भी दे रही है, इनकी कॉस्टिंग पर नजर डालते हैं तो TATA AIA के संपूर्ण सुरक्षा सुप्रीम में पाँच रुपये महीने के एक्स्ट्रा ऐड करेंगे तो एक्सीडेंटल डेथ में आपको एक लाख का एक्स्ट्रा पे आउट मिल सकता है। दो रुपये आप अगर ऐड करेंगे तो दुर्घटना में अगर दिव्यांग हुए तो पेमेंट आपको मिल जाएगा। चौंतीस रुपये अगर आप ऐड करेंगे तो फिर आपको हॉस्पिटलाइजेशन के खर्चों का कवर मिल रहा है। ये एक अलग तरह का राइडर हम देख रहे हैं जो TATA AIA आपको दे रहा है, हॉस्पी केयर के नाम से ये आपको प्रीमियम देख रहा है, दे रहा है। तो जब हम दोनों के प्राइसिंग को देख रहे हैं तो बहुत ही क्लियर है कि यहाँ आपको TATA AIA के जो राइडर्स की कॉस्टिंग है वो बहुत कम है, पाँच रुपये, दो रुपये, चौंतीस रुपये। यहाँ देखिए चालीस रुपये, दो सौ सत्तर रुपये, तीन सौ बारह रुपये। तो कॉस्ट इफेक्टिव तो मुझे TATA AIA राइडर के मामले में दिख रहा है। तो राइडर और एड ऑन के मामले में TATA AIA का प्लान मुझे ज़्यादा इकोनॉमिकल लग रहा है, ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव लग रहा है। कम पैसे में बहुत सारे आप एक्स्ट्रा बेनिफिट्स ऐड कर सकते हैं। लेकिन मैक्स का प्लान एक पॉइंट में बाजी मार रहा है TATA AIA से, क्योंकि एक ऐसा फीचर है जो केवल आपको Max Life Insurance दे रहा है और वो है जॉइंट लाइफ कवर का। और इसीलिए शायद इनके ऐड में हमें रोहित शर्मा अपनी वाइफ के साथ नजर आ रहे हैं। जॉइंट लाइफ कवर में आप अपने स्पाउस को भी शामिल कर सकते हैं अपने प्लान में। तो जॉइंट लाइफ कवर के लिए अगर ऑप्ट करते हैं तो उसकी प्रीमियम की कॉस्ट ज़रूर बढ़ जाएगी, ठीक है। और अगर स्पाउस की मृत्यु हो जाती है या कोई जानलेवा बीमारी डायग्नोस होती है तो दस लाख तक का एक गारंटीड बेनिफिट मिल जाता है और साथ में जो प्राइमरी पॉलिसी होल्डर है उसके लिए प्रीमियम भी कम हो जाता है, यानी उसे फिर स्पाउस का प्रीमियम पे नहीं करना होता है। लेकिन अगर प्राइमरी पॉलिसी होल्डर को कुछ हो जाएगा तो फिर इस जॉइंट लाइफ कवर के तहत स्पाउस को गारंटीड बेनिफिट और प्रीमियम वेवर, यानी प्राइमरी पॉलिसी होल्डर अगर नहीं है या उससे कोई जानलेवा बीमारी होगी तो उनके स्पाउस को जो है प्रीमियम देने से छुट्टी मिल जाएगी। लेकिन ये फीचर हमें TATA AIA के प्लान में नज़र नहीं आ रहा है, Max Life Insurance के प्लान में ये फीचर ज़रूर है। आ, इन फीचर्स पर बात करते हैं एक बार निशा से। निशा, ये जॉइंट लाइफ कवर जो मैक्स हमें दे रहा है अपने प्लान में, कहीं ना कहीं ये मुझे अच्छा लग रहा है, हालांकि इनके राइडर्स थोड़े ऑन द हायर साइड हैं।
सो राइडर्स, uh, पहले हमें ये समझना है कि एड ऑन्स का उसका ऑल्टरनेट नाम है, और जब भी हम कोई प्रोडक्ट खरीद रहे हैं तो एड ऑन लेंगे तो हमें उसका एडिशनल पैसा देना है। अभी जब भी हम ले रहे हैं तो उसका कॉस्ट इफेक्टिव हमें कैलकुलेट करना है कि कितना हमारे पॉकेट पे इजी रहेगा। uh, जहाँ पर हम प्राइसिंग देख रहे हैं मैक्स लाइफ की ज़्यादा है, लेकिन उनकी कवरेज थोड़ी सी ज़्यादा है कंपेयर टू टाटा। लेकिन अगर आप बेसिक देख रहे हो कि हाँ सब कुछ होना चाहिए लेकिन कॉस्ट इफेक्टिव भी, तो टाटा सही रहेगा, बिकॉज उसमें वो आपको हॉस्पी केयर भी दे रहा है, आपको क्रिटिकल इलनेस भी दे रहा है, एक्सीडेंटल डेथ बेनिफिट का ऑप्शन भी दे रहा है। And also apart from that what you need to remember is कि जब भी आप ये राइडर्स लोगे तो उनकी जो पीरियड है कब तक वो वैलिड रहेंगे, मतलब through out the policy term रहेगा या एज सिक्सटी तक ही रहेगा, ये भी आपको ध्यान में रखना जरूरी है।
ओके फाइन। सो अगर राइडर चूज करेंगे तो कब तक वो वैलिड है ये भी देखिएगा। TATA AIA आपको कॉस्ट इफेक्टिव राइडर्स दे रहा है, मैक्स हर राइडर के लिए आपका बिल जो है काट रहा है, जॉइंट लाइफ कवर दे रहा है, लेकिन उसमें भी आपका प्रीमियम बढ़ जाएगा। लेकिन हाँ, वाइफ को शामिल करना चाहते हैं तो मैक्स लाइफ मुझे तो अच्छा लग रहा है। अब बात करते हैं क्लेम निपटारे के रिकॉर्ड की। इंश्योरेंस रेगुलेटर की 21-22 की एनुअल रिपोर्ट बताती है कि Max Life Insurance का क्लेम सेटलमेंट रेशियो इंडस्ट्री में सबसे अच्छा 99.3% पर रहा है। सारे ही निजी कंपनियों में ये सबसे आगे आपको नजर आ रही है। और वहीं TATA AIA का जो है ये आंकड़ा रहा है 98.5 पर। लेकिन इस स्कोर को थोड़ा और हमने माइन्यूटली जो है आपके लिए कंपेयर करने की कोशिश की और हमने देखा है कि किसके पास कितने डेथ क्लेम आए। तो 2021-22 में मैक्स इंश्योरेंस के पास जो कुल डेथ क्लेम आए हैं वो है 31,035, जिसमें से उन्होंने जो पे किया है वो 30,830 डेथ क्लेम पे किए हैं, 205 खारिज किए हैं। अब वहीं पर TATA AIA के पास आए हैं कुछ आठ हज़ार उनहत्तर क्लेम, 7,950 डेथ क्लेम उन्होंने पे किया है और क्लेम 117 इन्होंने खारिज किया है। इन दोनों में देखिए ज़रूरी क्या है कि इनके पास ज़्यादा, मैक्स के पास ज़्यादा क्लेम भी आए हैं ना भाई, और इसीलिए उन्होंने ज़्यादा निपटाए भी हैं। वहीं TATA AIA के पास उतने क्लेम नहीं आए हैं, लेकिन जितने आए हैं उसमें उनका उनका देखिए कुछ ही 117 ही क्लेम जो है उन्होंने खारिज किया और सब पे किया है। तो इस कंपैरिजन को जब हम देखते हैं ना तो 99.3 और 98.5 को कंपेयर करने की जगह ये देखना ज़रूरी है कि किसको कितने क्लेम आए। मैक्स को ज़्यादा क्लेम आए, ज़्यादा निपटाए, इसलिए 99.3 के स्कोर पर खड़े हैं। टाटा को कम क्लेम आए, इसीलिए उनसे जो मिस हुआ है वो 98.5 का आंकड़ा बन जाता है। अब एक और ज़रूरी आंकड़ा है इन दोनों कंपनियों का जो मुझे मिला है, वो है क्लेम कंप्लेंट रेशियो, यानी हर 10,000 क्लेम्स जो इनके पास पहुंचे उसमें कितनी शिकायतें आई हैं। तो मैक्स के लिए ये स्कोर है 7.5 का, TATA AIA के लिए ये स्कोर है 2.5 का। अगेन आपको तुरंत लगेगा अरे मैक्स के लिए तो बहुत सारी शिकायतें आ गई हैं, लेकिन मैक्स ने ज़्यादा पॉलिसी भी तो बेची है, इसीलिए 7.5 पर है। हर 10,000 जो उनके पास आए क्लेम उसमें ग्राहकों को दिक्कत हुई, उन्होंने कंप्लेन की कंपनी को, तो वो स्कोर जो है मैक्स का हमें ज़्यादा दिख रहा है। अब बात करते हैं सॉल्वेंसी रेशियो, ये भी एक ज़रूरी आंकड़ा है। और ये क्या होता है, सारे खर्चों को निपटाने के बाद बीमा कंपनी के पास क्लेम देने के लिए कितना पैसा बचता है, ये है सॉल्वेंसी रेशियो। मैक्स का सॉल्वेंसी रेशियो हम आपके लिए लेकर आते हैं सबसे पहले। तो मैक्स का सॉल्वेंसी रेशियो आप देखेंगे यह है 2.04 और TATA AIA का है 1.89। यानी क्लेम देने के लिए मैक्स लाइफ के पास ज़्यादा पैसे रहते हैं जब वो अपने सारे खर्चे निपटा लेती है, और TATA AIA के पास उससे कम है। लेकिन ये कंपनी बड़ी है, इसके पास लिक्विडिटी ज़्यादा है, ये ज़्यादा बेच भी रही है अपने प्लान्स को। चलिए, तो इन कंपनी, दोनों कंपनी के बेसिक को हमने समझ लिया, प्लान के बेसिक फीचर्स हमने आपको समझा दिए, और अब बारी है निशा से बात करने की। निशा, वेलकम बैक. अब आप बताइए कि कोई अगर टर्म प्लान चुनने जाता है, हमने एक तीस साल के व्यक्ति का यहाँ पर एग्जाम्पल लिया था, फैमिली में तीन लोग हैं, नॉन स्मोकर है, अभी कोई लोन नहीं है, उसके लिए अगर एक प्लान सजेस्ट करना हो, आप कौन सा प्लान सजेस्ट करेंगी?
सो प्रियंका, हम जब भी टर्म प्लान खरीद रहे हैं, आप बहुत क्लियर हो कि dependents should get protected when it is actually required, claim का पैसा मिलना चाहिए। तो जब हम ये सिचुएशन में है कि थर्टी ईयर ओल्ड है, हमें क्या देखना चाहिए? अगर वो राइडर ले रहे हैं तो कितना बैठेगा प्रीमियम, और अगर राइडर नहीं ले रहे, प्लेन वेनीला ले रहे हैं तो प्रीमियम कितना बैठ रहा है। तो जब भी हम कंपेयर कर रहे थे, आपने जब स्लाइड में दिखाया तभी भी वो सौ रुपए का ही फर्क आ रहा था। तो सर्विसिंग आप, आप खुद से ले रहे हो तो अलग बात है, लेकिन अगर आप किसी के थ्रू ले रहे हो ज्यादा अच्छी बात रहेगी। तो सर्विसिंग में आपको कौन इजी प्रोसेस करेगा ये जरूरी है, बिकॉज हमारे एक्सपीरियंस में मैक्स लाइफ जब भी कोई केस को अंडरराइट करता है वो uh, तभी अंडरराइट करेगा जब भी वो रेडी है कवर देने के लिए, तो प्रोसेसिंग बहुत सीमलेस और बहुत जल्दी इशुएंस में आ जाता है। और जब हम टाटा की बात कर रहे हैं तो टाटा कभी-कभी टाइम लगा देता है प्रोसेसिंग करने में, तो ऑन पॉलिसी इशुएंस। और बाकी तो जब भी सर्विसिंग की बात है, क्लेम्स में कोविड के वक्त हमने दोनों इंश्योरेंस कंपनीज के साथ क्लेम एक्सपीरियंस किया था, दोनों का ही सीमलेस था। तो आपके आप जो सिटी में हो और आप जो पॉलिसी लेके ले रहे हो या जिनके थ्रू ले रहे हो, वो आपको ध्यान में रखना जरूरी है, क्योंकि सौ रुपए से कुछ ज्यादा इतना मोटा मोटी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आपकी नीड्स को अगर वो टेक केयर करता है, दोनों कंपनियां अच्छी है। सो, जिनको नहीं पता होगा उनके Axis Bank has a stake in Max Life. So बहुत लोग पूछते हैं कि मैक्स लाइफ ये कैसी कंपनी है, तो Axis Bank is it's a JV where Axis Bank is also part of it. So need needn't worry के मैक्स लाइफ पैसा नहीं देगी, तो uh, इसलिए for us it's both client का ब्रांड एक्सेप्टेंस होना जरूरी है, बिकॉज कॉस्ट वाइज ज्यादा एज पे प्रीमियम की फर्क दिखती है मैक्स में, But otherwise in this status I think cost effective देखेंगे तो टाटा जो हमें फीचर्स दे रहा है वो ज्यादा दे रहा है कंपेयर टू मैक्स।
Right. ओके, अब बताइए प्रीमियम की बात निशा, यहाँ पे सुई ज़रूर अटकती है। <laughs> हम जितने भी इंडियन कस्टमर्स हैं, इंडियन बायर्स हैं, कि हमें कितना हर साल अपनी जेब से देना होगा, यहाँ पे सुई अटकती है। और आपको क्या लगता है टर्म प्लान सेलेक्ट करते वक्त ऑब्वियसली आपको फीचर्स देखने हैं, लेकिन प्रीमियम को आपको कितना ध्यान देना चाहिए एक टर्म प्लान सेलेक्ट करते वक्त?
सो प्रियंका, हमारे पास कोई भी अगर क्लाइंट आता है तो हाँ, हमारा उनका उनको कहना इतना ही होता है कि जब भी आप टर्म प्लान खरीद रहे हो आपको दो ही चीजें ध्यान में रखनी है, वो है cost effective, because ultimately the money has to be paid when you are going to die to the family, right? That's number one. Number two is servicing, how seamless is the servicing, because ये दो चीजें अगर सिंपल आपके मैथ में बैठ रही है, आपके दिमाग में बैठ रही है, तो ईजी हो जाता है आपको इंश्योरेंस बाय करने के लिए। इसलिए जब भी आप इंश्योरेंस खरीद रहे हैं, जिनसे इंटरमीडिएट जो आपके एडवाइजर है उनकी कंफर्ट जोन क्या है, उनका सर्विसिंग का लेवल क्या है, तो वो जरूरी होता है। क्योंकि कोमॉर्बिडिटीज अगर है और अगर इंश्योरेंस कंपनीज अपफ्रंट आप खुद ऑनलाइन जाके ले रहे हो और डिक्लाइन कर रही है, तो उस एडवाइजर की कितनी कनेक्ट है और आपको कितना हेल्प होगा उनसे इंश्योरेंस लेने में, तो वो जरूरी है कि कौन लेगा। सो एग्जाम्पल पर से H D F C and I C I C I Prudential दोनों के री इंश्योरर सेम है, तो हमें अगर एक जगह नहीं मिलता तो दूसरी जगह मिलेगा ही नहीं। तो सेम वे टाटा का और मैक्स लाइफ का जो री इंश्योरर है वो आपको चेक करना है, उस हिसाब से आपको सेलेक्ट करके आपको आगे प्रोसेस कराना है।
Okay, thank you so much Nisha, आज आपने वक्त निकाला। निशा को लग रहा है कि अभी कॉस्ट वाइज जो है टाटा एआई शायद आपको ज़्यादा सुविधाएं उस प्राइस में दे रहा है, लेकिन कॉस्ट से ज़्यादा जो निशा कह रही है कि उसकी सर्विसिंग कैसी है। आप जिस शहर में, जिस इलाके में रहते हैं, वहाँ कुछ लोगों से बात कीजिए, पता कीजिए अगर उन्होंने इन प्लान्स को लिया हुआ है कि अगर किसी ने ऐसा सामना किया हो तो क्या रहा। ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि उनका एंड टू एंड कस्टमर के प्रति क्या रवैया है और वही आधार होना चाहिए आपके प्लान सिलेक्शन का। Thank you so much for watching us. आज के मुकाबला को यहीं ख़त्म करते हैं। बताइएगा ज़रूर कि मैक्स लाइफ और टाटा आई के प्लान को हम आपको कितनी अच्छी तरह से समझा सके हैं। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।